अगर आपको टाइम ट्रेवल और साइंस फिक्शन मूवीज देखना पसंद है तो आपको ये फिल्म जरूर पसंद आएगी। तो इस फिल्म को पूरा देखना। मूवी के स्टार्टिंग में हमें एक जेल को दिखाया जाता है जो चांद पर बनाई गई है। उसके अंदर एक बोरिस जानवर नाम का एक एलियन बंद होता है जो कि इतना खतरनाक होता है उसे जेल के अंदर भी बहुत सारी मोटी जंजीरों से बांध कर रखा जाता है। जेल के अंदर उस एलियन से मिलने के लिए एक बेहद खूबसूरत लड़की आती है जिसके हाथ में एक केक होता है। तभी बाहर खड़े गार्ड उस लड़की को चेक करके उसे अंदर जाने की परमिशन दे देते हैं। जैसे ही वो लड़की उस केक को लेकर एलियन के पास में जाती है तो उस केक के अंदर से एक कीड़ा बाहर आता है। वो अजीब तरह का कीड़ा जेल के दोनों गार्ड को मारकर बोरिस की जंजीरों को तोड़ देता है। जब बोरिस जेल से बाहर निकल रहा होता है तभी वहां के गार्ड उसे गन पॉइंट पर लेकर रोकने की कोशिश करते हैं। इसके बाद में वो तोप से फायर करता है और दीवार में एक छेद हो जाता है, जिसके बाद में जेल के सारे गार्ड उस दीवार को तोड़कर अंतरिक्ष में चले जाते हैं। इसके बाद में जो लड़की उसके पास में केक लेकर आई थी वो उसे भी मार देता है। इसके बाद में वो पृथ्वी पर आकर एक आदमी से मिलता है। उस आदमी के डैड ने बोरिस को बताया था उसके पास टाइम ट्रैवल करने की मशीन है, तो बोरिस उसे टाइम ट्रेवल मशीन को लेने के लिए उसके पास जाता है। वो लड़का बोरिस से पूछता है तुम्हें मशीन का क्या करना है, तो बोरिस उससे बताता है कि उसे सन सोलह में जाना है। उस टाइम में जाकर जिसने मेरा एक हाथ काटा था मुझे उसे मारना है। इसके बाद में हमें पृथ्वी पर मौजूद एजेंट जे और एजेंट के को दिखाया जाता है। वो दोनों एक रेस्टोरेंट में जाते हैं तो वहां के सेफ से एलियन को मारकर लोगों को खिलाने के आरोप में बहुत सारी पूछताछ करते हैं। इसके बाद में एजेंट के को उसके किचन के अंदर एक बहुत छोटा सा कांटेदार एलियन दिखाई देता है। तभी वो समझ जाता है ये कांटेदार एलियन किसके खाने के लिए है। जिसके बाद में वो दोनों उस रेस्टोरेंट में रुककर बोरिस का इंतजार करने लगते हैं। जब वो दोनों होटल में बैठे होते हैं तभी कुछ एलियंस उन दोनों पर हमला कर देते हैं, जिसके बाद में उनके बीच में बहुत लड़ाई होती है। तभी लड़ाई करते करते एजेंट के बोरिस का पीछा करते हुए छत पर पहुंच जाता है। जब बोरिस दोनों पर हमला करता है तो वो उससे बचते हुए एक गेट को लेकर छत से नीचे कूद जाते हैं। ऊपर से बोरिस एजेंट के को देखकर कहता है कि तुम्हें तो मैंने पहले ही मार दिया है। इसके बाद में एजेंट के कंफ्यूज हो जाता है और उसकी समझ में कुछ नहीं आता। तभी जे एजेंट के से कहता है काश मैंने उसे जेल में न डालकर पहले ही मार दिया होता। तो एजेंट के कहता है ठीक है, पहले नहीं मारा तो क्या अब मार देते हैं। तो एजेंट के जे से कहता है जितना हो सके तुम बोरिस से दूर रहो। उसकी बातें सुनकर एजेंट के काफी हैरान हो जाता है। इसके बाद में एजेंट जे वहां से सीधा एमआईबी के हेड ऑफिस पहुंच जाता है। वहां पर पहुंचकर उसे पता चलता है कि बोरिस ने एजेंट के को 16 जुलाई सोलह को ही मार दिया है। बोरिस एक खतरनाक प्रजाति का एलियन है, कोई भी एलियन पृथ्वी पर ना आ सके इसीलिए एजेंट जे ने एक जाल बिछाया था और बोरिस पृथ्वी पर अपनी प्रजाति का आखिरी जीव बचा है। लेकिन कंप्यूटर एजेंट जे की कोई भी जानकारी एजेंट के को बताने से मना कर देता है। तभी वहां पर एमआईबी की हेड आती है जिससे वो एजेंट के के बारे में पूछता है। वो एजेंट के को बताती है कि तुम्हें एजेंट के कभी भी समझ में नहीं आएगा। इतना कहकर वो वहां से चली जाती है। एजेंट के अपने घर पर एक बंदूक लिए बोरिस का इंतजार कर रहा होता है। तभी अचानक से वो कुर्सी से गायब हो जाता है। उसके घर के इंटीरियर का सारा सामान गायब होने लगता है, जिससे के को भी थोड़ा सा झटका महसूस होता है। तभी एजेंट जे एजेंट के के घर पर जाता है तो उसके घर में कोई दूसरी फैमिली होती है। तभी एजेंट जे एम के हेड ऑफिस में जाकर एजेंट के के बारे में लोगों से पूछने लगता है, लेकिन उसके ऑफिस में एजेंट के को कोई नहीं जानता। ये सब देखकर एजेंट जे गुस्सा होने लगता है। तभी वहां पर एमआईबी ऑफिस की हेड आती है। वो एजेंट जे से कहती है, एजेंट के को तुम कैसे जानते हो? तो जे कहता है, कैसा मजाक कर रही हो, मैं और एजेंट के पिछले चौदह साल से एक साथ काम कर रहे हैं। एजेंट जे एजेंट के, के बारे में हेड को ऐसी बातें बताता है जो सिर्फ उसके साथ काम करने वालों को ही पता थी। तो एमआईबी की हेड को भी उसकी बातों पर विश्वास होने लगता है। इसके बाद में कंप्यूटर पर एक वार्निंग आती है कि पृथ्वी पर कुछ खतरनाक प्रजाति के एलियन ने हमला किया है। इसके बाद में एजेंट जे हेड से पृथ्वी पर अर्गनाइट जाल बिछाने के लिए कहता है। तो हेड कहती है कि हमारे पास ऐसा कोई जाल नहीं है। तो एजेंट जे कहता है कि को बुलाओ, उसे इस जाल के बारे में सब कुछ पता है। तो हेड कहती है कि उसे मरे हुए पूरे चालीस साल बीत चुके हैं। एजेंट के को साल उन्नीस सौ उनहत्तर में बोरिस नाम के एक एलियन ने मार दिया था, लेकिन जे कहता है कि के ने ही बोरिस नाम के एलियन को चांद पर मौजूद जेल में बंद किया था और बोरिस कल ही वहां की जेल तोड़कर वापस पृथ्वी पर आया है। तब एमआईबी की हेड और एजेंट के को समझ में आता है कि बोरिस ने time travel करके एजेंट जे को मार दिया है, जिस वजह से सब कुछ चेंज हो गया है। तो एजेंट के उस दुकान पर जाता है जिस दुकान से बोरिस ने time travel करने की मशीन ली थी। वो दुकान के मालिक को गन पॉइंट पर लेकर उससे सब कुछ पूछने लगता है। इसके बाद में एजेंट के उस लड़के से कहता है कि मुझे पंद्रह जुलाई सन उन्नीस सौ उनहत्तर में जाना है, ताकि मैं एजेंट के को मारने से एक दिन पहले ही बोरिस एलियन को मार दूं, जिससे आगे की टाइमलाइन अपने आप ठीक हो जाएगी। तो वो लड़का उसे एक डिवाइस देता है और उससे कहता है, तुम छत पर जाकर इस मशीन को लेकर नीचे कूद जाना, इसके बाद में तुम पास्ट में सन उन्नीस सौ उनहत्तर में पहुंच जाओगे। एजेंट के उस मशीन को लेकर छत से नीचे कूद जाता है और वो पंद्रह जुलाई सन उन्नीस सौ उनहत्तर में पहुंच जाता है। इसके बाद में वो उस जगह पर जाता है जहां पर बोरिस आने वाला है। बोरिस उसके आने से पहले एक आदमी का मर्डर करके वहां से भाग जाता है। इसके कुछ देर बाद वहां पर सन उन्नीस सौ उनहत्तर वाला एजेंट के आ जाता है और वो उसे पहचान नहीं पाता। एजेंट जे एजेंट के, के हाथ में गन को देखकर एजेंट के उसे एमआईबी के हेड ऑफिस लेकर जाता है। तो एजेंट के उससे कहता है कि तुम्हें मेरा नाम कैसे पता? तो वो कहता है, मैं सबको के नाम से ही बुलाता हूँ। इसके बाद में वहां पर प्रेजेंट टाइम की हेड पहुंचती है तो वो उसे उसके नाम से बुलाता है। तो एजेंट के कहता है कि तुम्हें इसका नाम कैसे पता? तो वो कहता है कि मैं हर लड़की को ओह नाम से बुलाता हूँ। एजेंट के यहाँ पर समझ जाता है कि वो कुछ भी सच बताने वाला नहीं है, जिसके बाद में वो एजेंट जे को एक मशीन में डालकर उसकी यादों को मिटाने की तैयारी करता है, क्योंकि यादें मिटने वाली होती हैं। लास्ट मोमेंट पर वो उसे मशीन से बाहर निकाल लेता है। तो एजेंट जे उससे कहता है कि कल तुम्हें बोरिस जानवर मिलेगा तो तुम उसे अरेस्ट मत करना, सीधे गोली मार देना। इसके बाद में एजेंट के मशीन बंद कर देता है। तो जे बताता है कि मैं भविष्य से तुम्हें बचाने के लिए आया हूं। वो उससे कहता है, मैं भविष्य में एमआईबी का एक एजेंट हूं जो तुम्हारे साथ काम करता हूं। कल तुम बोरिस जानवर को पकड़ने वाले हो, लेकिन एजेंट के को उसकी किसी भी बात पर यकीन नहीं होता। इसके बाद में वो उसकी कार में बैठकर कहता है कि बताओ बोरिस जानवर कहाँ आने वाला है? तो एजेंट जे कहता है, मुझे नहीं पता, कंप्यूटर की जानकारी के मुताबिक किसी फैक्ट्री में तुमने बोरिस जानवर को पकड़ा था। इसके बाद में वो दोनों एक जगह पर जाते हैं और कुछ एलियन से बोरिस के बारे में पूछताछ करते हैं तो वो उसे कुछ भी नहीं बताते। इसके बाद में वो उन्हें टॉर्चर करते हैं तो एलियन बताते हैं यहाँ से बोरिस कुछ समय पहले ही गया है। वहां पर उन्हें एक बुक मिलती है जिसके बाद उन्हें पता चलता है फैक्ट्री एक जगह का नाम है, जिसके बाद में वो दोनों उस जगह पर पहुंच जाते हैं तो उन्हें वहां पर एक भविष्य देखने वाला एलियन मिलता है। आगे क्या होने वाला है वो इसके बारे में उन्हें बताता है। वो एलियन कहता है कि बोरिस ने मेरे पूरे ग्रह को खत्म कर दिया, मैं तुम्हें एक अर्गनाइट का जाल दे दूंगा जो मैंने बोरिस से छुपा कर रखा है। तुम मुझे उस जगह पर मिलना जहां पर क्रिकेट का मैच होने वाला है। फिलहाल मुझे यहां से जाना पड़ेगा क्योंकि कुछ देर बाद बोरिस आने वाला है, जिसके बाद में वो वहां से चला जाता है। उसके जाने के बाद में वहां पर बोरिस एलियन आ जाता है। एजेंट जे बोरिस को मार नहीं पाता क्योंकि एजेंट के ने उसकी एलियन को मारने वाली गन छीन ली है, जिससे बोरिस वहां से बचकर भाग जाता है। इसके बाद में एजेंट के और जे उस स्टेडियम में पहुंचते हैं जहां पर भविष्य देखने वाले एलियन ने बताया था। वो एलियन मैच देख रहा होता है और असल में वहां पर कोई भी मैच नहीं चल रहा होता है, लेकिन एलियन अपने पावर की मदद से उन दोनों को वो मैच दिखाता है जो भविष्य में होने वाला था। तभी वहां पर बोरिस आता है और उस एलियन को अपनी बाइक पर बिठाकर वहां से भाग जाता है। एजेंट जे और एजेंट के अपनी बाइक से पीछा करते हुए उस एलियन को बोरिस की बाइक से उतार लेते हैं। इसके बाद में वो एलियन अपना अर्गनाइट का जाल उन दोनों को दे देता है और कहता है कि मैं अपने ग्रह को नहीं बचा पाया, तुम अपनी पृथ्वी को बचा लो। और कहता है कल चंद्रयान यहाँ से निकलने वाला है, तुम लोग इस जाल को रैकेट में फिट कर देना और वो पृथ्वी की कक्षा से बाहर निकलने के बाद में अपना काम स्टार्ट कर देगा। इसके बाद में कोई भी एलियन पृथ्वी पर नहीं आ पाएगा। तभी वो तीनों इसरो के लॉन्चिंग पैड पर पहुंचकर वहां से अंदर घुसने की कोशिश करते हैं तो वहां के आर्मी मैन उन्हें पकड़कर कर्नल के सामने ले जाते हैं। तभी वो एलियन कहता है इन्हें सब कुछ सच बता दो। जब एजेंट के उन्हें सब सच बताता है तो कर्नल कहता है इन्हें जेल के अंदर बंद कर दो। इसके बाद में भविष्य देखने वाला एलियन कर्नल के कंधे पर हाथ रखकर उसे भविष्य दिखाता है। तब कर्नल का मन चेंज हो जाता है। फिर वो आर्मी के लोगों से कहता है कि तुम लोग जाओ, मैं इन्हें इनकी जगह पर पहुंचा दूंगा। इसके बाद में वो सब लॉन्चिंग पैड पर पहुंच जाते हैं। वो उस जाल को रैकेट पर रखने ही वाले होते हैं। तभी वहां पर उन्नीस सौ उनहत्तर और सन 2012 का बोरिस आ जाता है। तभी एजेंट के सन उन्नीस सौ उनहत्तर वाले बोरिस के हाथ पर गोली मारता है, जिससे उसका हाथ कट जाता है। लेकिन 2012 का बोरिस, जिसका हाथ पहले ही कट गया था, वो वहीं पर खड़ा होता है। वो एजेंट के को मारने ही वाला होता है। तभी एजेंट जे बोरिस से जानवर कहता है, जिससे बोरिस को गुस्सा आ जाता है। फिर वो एजेंट के को छोड़कर एजेंट जे पर हमला कर देता है। लेकिन के के पास टाइम ट्रेवल मशीन होती है, जिससे उसे पहले ही पता चल जाता है कि वो उस पर किस तरह से और कहां से हमला करने वाला है। एजेंट जे उसके हमले से बचते हुए उसके पास पहुंचकर उसे जोर से धक्का मारता है, जिससे वो नीचे गिरने लगता है। इसी बीच एजेंट के चंद्रयान पर उस जाल को रख देता है और रैकेट भी लॉन्च हो जाता है और इस तरह से पूरी पृथ्वी पर अर्गनाइट का जाल बिछ जाता है। तभी बाहर कर्नल के से कहता है तुम्हारा दूसरा साथी कहाँ है? एजेंट के उससे कहता है कि वो अपने टाइम सन 2012 में पहुंच गया, लेकिन एजेंट जे वहां से नहीं गया होता, वो उसे छुप कर देख रहा होता है। सन उन्नीस सौ उनहत्तर वाला बोरिस अभी भी मरा नहीं होता। वो उस पर हमला करता है और गोली जाकर कर्नल को लगती है। तभी बोरिस कहता है कि मुझे पकड़कर जेल में डाल दो, लेकिन एजेंट के कहता है इस बार नहीं, इसके बाद में वो उसे गोली मार देता है। तभी उसे याद आता है भविष्य देखने वाले एलियन ने कहा था जहां पर मौत लिखी होती है वहां पर एक मौत जरूर होगी। तभी कर्नल की गाड़ी से एक छोटा सा बच्चा बाहर निकल कर आता है, जिसके हाथ में एक घड़ी होती है जिसमें चंद्रयान कब लॉन्च होगा उसका टाइम सेट होता है। तो एजेंट जे अपनी जेब से वैसी ही घड़ी निकालता है, जिसके बाद में उसे पता चलता है वो बच्चा और कोई नहीं एजेंट जे होता है, जो आगे चलकर एमआईबी ज्वाइन करेगा। एजेंट के उस बच्चे को एमआईबी के हेड ऑफिस ले जाकर उसकी यादें मिटा देता है। इसीलिए अब एजेंट जे को अपने बचपन की कोई भी बात याद नहीं है। इसके बाद में एजेंट जे सन 2012 में पहुंचता है तो वो देखता है कि सामने एजेंट के रेस्टोरेंट में बैठा होता है। पूरी पृथ्वी पर अर्गनाइट का जाल बिछा होने से और बोरिस जानवर के मरने से पृथ्वी पर सब कुछ ठीक चल रहा होता है और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है।